तो आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं मैं Rambox डॉट एप्लीकेशन को यहाँ पे खोल लिया हूँ, Rambox डॉट ऐप। तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये वेबसाइट क्या है कि अगर आप मल्टीपल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स या मल्टीपल एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो आप क्या कर सकते हैं, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके आप जितने भी आपके सोशल मीडिया साइट्स हैं, जीमेल है, कैलेंडर है या कोई और फेमस वेबसाइट है, डिस्कॉर्ड है गेमिंग का, कोई और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, तो आप इजीली एक ही जगह पे उसको कंबाइन करके कनेक्ट कर सकते हैं। और एक बात और मैं आपको बता दूं, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए आपको कोई पेमेंट वगैरह नहीं करना है। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे free forever, no credit card required. Okay, तो इसका पेड वर्जन भी है, लेकिन फ्री वर्जन में आपके हर एक काम हो जाएगा, तो आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे देख पाएंगे जो भी सपोर्टेड प्लेटफॉर्म्स है वो सब आप यहाँ पे देख पाएंगे। और यहाँ पे देख पाएंगे ऑल इन वन एप्लीकेशन की तरह, ए आई ओ ऐप की तरह ये काम करेगा, जिसमें कि जैसे कि मैंने आपको बताया ये पूरी चीज़ें आप एक ही जगह पे मैनेज कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मैसेजेस को देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। ठीक है, तो मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कैसे इसमें अकाउंट ओपन करना और ये क्या सही में you know एक अच्छा एप्लीकेशन है, इसको यूज़ कर सकते हैं डे टू डे लाइफ में। और इससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे हों, चाहे आप विंडोज़ पे हों, एप्पल मैकबुक पे हों या लिनक्स पे हों, तीनों में ये अवेलेबल है। तो आप ज़रूर जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए मेरे केस में मैं मैक पे हूँ, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, साइन अप इट्स फ्री। तो पहले मैं साइन अप करूँगा, बाद में इसको डाउनलोड करूँगा या जो भी है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, साइन अप इट्स फ्री पे ऊपर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक जीमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पे बनाना है। तो चलिए मैं अपना जीमेल आईडी और यहाँ पे you know password वगैरह दे के मैं पहले यहाँ पे अपना अकाउंट बना लेता हूँ। तो मैं अपना जीमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पे देख चु-, दे चुका हूँ और उसके बाद देखिए साइन अप के ऊपर क्लिक करूँगा। तो जैसे ही आपका साइन अप प्रोसेस यहाँ पे हो जाएगा तो आपको कुछ करना नहीं है। आपके ईमेल आईडी पे देखिए वेरीफाई योर अकाउंट का एक लिंक आया होगा, आपको बस वहाँ पे क्लिक करना है और आपको वेरीफाई कर लेना है। ठीक है, तो आप जैसे ही वेरीफाई कर लेंगे तो देखिए मेरा तो यहाँ पे ऑटो डिटेक्ट हो गया है। अगर आप चाहें तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये लिनक्स के लिए अवेलेबल है, विंडोज़ के लिए अवेलेबल है और Rambox जो है मैक ओएस के लिए भी अवेलेबल है। तो मैं यहाँ पे मैक ओएस के लिए यहाँ पे डाउनलोड करूँगा। ठीक है, सॉरी जो मेरा है अकाउंट ओपन होने के बाद आप देखिए यहाँ पे डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख पाएंगे हमारा डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया और यहाँ पे देखिए मैंने डाउनलोड कर लिया है। अब डाउनलोड करने से पहले मैं क्या करता हूँ, अपने you know Gmail ID पे जाके पहले इसको वेरीफाई कर लेता हूँ। जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा मेरे जीमेल आईडी से जो मैंने यहाँ पे साइन अप किया था, यहाँ पे देख पाएंगे वेरीफिकेशन कोड यहाँ पे आ चुका है। तो पहले मैं इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे साइन अप कर लेता हूँ, मतलब जो भी अकाउंट वगैरह क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख पाएंगे मुझे एक, जैसे कि मैंने आपको बता रहा था, एक you know link आ जाएगा, आपको जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक here to verify. तो यहाँ पे देखिए हमारा जो अकाउंट है वेरीफाई हो चुका है। अब मुझे साइन इन करना है और यहाँ पे देख पाएंगे you can now sign in to your new account. ठीक है, तो चलिए मैं साइन अप पेज पे चले जाता हूँ फिर से यहाँ पे।
या मैं क्या करता हूँ, पहले अपना एप्लीकेशन ही डाउनलोड कर लेता हूँ यहाँ पे, फिर sign up you know sign in करता हूँ अपने अकाउंट में। तो मेरा एप्लीकेशन जैसे कि मैंने आपको दिखाया यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। अब मैं इसको क्या करूँगा, you know D M G file को यहाँ पे ओपन करूँगा, इसको इंस्टॉल क्लिक करूँगा और ये हमारा जो है एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा। अब मैं इसको क्लोज़ करता हूँ और इसको क्या करता हूँ, मैं डिलीट कर देता हूँ सेटअप फाइल को, मुझे अब इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये इंस्टॉल हो चुका है। और मैं अब चलता हूँ एप्लीकेशन ओपन करने की तरफ। तो मैं चले जाता हूँ अपनी लॉन्च पैड पे और यहाँ पे देख पाएंगे मेरा यहाँ पे देखिए Rambox यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब मैं इसको ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद ये बोलेगा कि ओपन करना है कि नहीं, तो मैं यहाँ पे ओपन के ऊपर क्लिक करता हूँ और जो भी टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे है, परमिशन देना है वो क्लिक कर दें। यहाँ पे मैं यहाँ पे अलाउ अलाउ कर देता हूँ। तो चलिए वेट कर लेते हैं जब तक ये पूरा सेटअप हो जाता है और उसके बाद मैं दिखाता हूँ लॉगिन करके आप कैसे अकाउंट वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं फटाक से यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। तो अपना जो भी ईमेल आईडी और you know password मैंने बनाया था अकाउंट कंफर्मेशन वगैरह करने के बाद, तो यहाँ पे देखिए मैं पासवर्ड और अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देता हूँ और साइन इन के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जो है हमारा मशीन वगैरह पूरा यहाँ पे सेटअप हो रहा है। मुझे तो ये एप्लीकेशन you know कुछ ज़्यादा ही स्लो लग रहा है क्योंकि जब मैं साइन अप वगैरह भी कर रहा था तो ये you know downloading में भी पेज में भी स्लो, थोड़ा स्लो था और जब मैं साइन यहाँ पे साइन इन कर रहा था तभी भी ये थोड़ा स्लो था। और यहाँ पे देख पाएंगे जो हमारा है अकाउंट यहाँ पे सक्सेसफुली सेटअप हो गया है। और यहाँ पे देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया ये फ्रीली अवेलेबल है, लेकिन थर्टी डेज़ के लिए आपको you know pro features भी देंगे ताकि आप इजीली इस्तेमाल करिए। अगर आप स्टिक होना चाहते हैं प्रो फीचर्स से तो आप इजीली यहाँ पे कर सकते हैं। तो प्रो फीचर्स में आपको देखिए थीम्स वगैरह मिलेंगे, Focus Mode मिल जाएगा, सेशन मैनेजमेंट मिल जाता है, स्पेल चेकर जो ग्रामरली वगैरह की तरह काम करता है, तो ये सब चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। लेकिन यहाँ पे देखिए कोई ऑप्शन नहीं है स्किप करने का, तो इसके लिए मुझे क्या करना है, ये थर्टी डेज़ का ट्रायल एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है। तो let's start के ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ पे देखिए आप किस लिए यूज़ करना चाहते हैं, तो मेरा you know business के लिए है नहीं है, पर्सनल यूज़ के लिए, तो मैं यहाँ पे पर्सनल यूज़ सेलेक्ट करूँगा। अगर आपका दोनों है तो आप यहाँ पे दोनों सेलेक्ट कर लें, और दोनों सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए नीचे you know आपकी पूरी चीज़ें यहाँ पे दिखेंगी, तो आप चाहें तो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे केस में अब जैसे कि यूट्यूब, यूट्यूब का आ, कोई ऑप्शन है नहीं, तो मैं यहाँ पे टेक्नोलॉजी एंड सर्विसेज का या कोई और you know engineering या कंस्ट्रक्शन या बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके बिजनेस के हिसाब से आप यहाँ पे इजीली सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पर्सनल यूज़ से जाऊँगा क्योंकि you know यहाँ पे कोई ऑप्शन है नहीं और मुझे ये यूज़ करना भी नहीं है, तो मैं यहाँ पे पर्सनल यूज़ के ऊपर क्लिक करूँगा और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा। तो अगर आपका किसी में भी अकाउंट है, आप चाहें इंटीग्रेट करना चाहते हैं, तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, इसके ऊपर सेलेक्ट करना है और जो भी है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। और देखिए select some of your most popular apps, अगर आप चाहें तो इसे भी सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप चाहें तो स्किप के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, ये बाद में भी कर सकते हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप अभी करें, ठीक है। तो मेरे केस में मैं यहाँ पे इस सब चीज़ों को अभी स्किप करता हूँ और इसको भी अनटिक कर देता हूँ क्योंकि अभी मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है किसी भी चीज़ की। मैं यहाँ पे बोलूँगा I prefer to start in blank, और यहाँ पे देखिए मैं इसके ऊपर क्लिक करके और जो है हमारा अब एप्लीकेशन पूरा यहाँ पे मेरे लिए ये मेरा वर्क स्पेस बना के पूरा सेटअप करके यहाँ पे दे देगा। और उसके बाद जो है एक बार मैं डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाऊँगा, एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाऊँगा, तो फिर मैं अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज़ कर सकता हूँ जो भी मेरी रिक्वायरमेंट रहेगी। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, अभी देखिए यहाँ पे पूरी चीज़ें ब्लैंक हैं। तो अभी देखिए मुझे जीमेल ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे प्लस के आइकॉन पे क्लिक करूँगा, ऐड एन ऐप और वर्क स्पेस। अब जैसे क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ पे जीमेल सर्च करना है। जैसे कि मैंने आपको बताया जीमेल मैं सर्च करूँगा और इसके बाद इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे देखिए enable app, show app name in tab, तो ये सब चीज़ें हैं। और नोटिफिकेशन वगैरह आप अलाउ करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते तो वो सब चीज़ें आप यहाँ पे डायरेक्टली सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। आप बाद में भी सेटिंग्स वगैरह को चेंज कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि अभी आप करें। और मेरे केस में यहाँ पे देखिए मैं इसको करूँगा ऐड, ओके। अब जैसे ऐड के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये मुझे बोलेगा कि साइन इन करो पहले आपके जीमेल अकाउंट से। तो मैं चलिए यहाँ पे पहले साइन इन कर लेता हूँ अपने जीमेल आईडी से और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं अपना मेल वगैरह या आईडी वगैरह चेक कर पा रहा हूँ कि नहीं यहाँ पे। तो मैंने अपना जीमेल आईडी यहाँ पे डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा ताकि मैं साइन इन हो जाऊँ इससे। मैं अपना पासवर्ड वगैरह यहाँ पे डाल देता हूँ। पासवर्ड डाल के मैं यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा और मैं पासकी के ज़रिए इसको ऑथेंटिकेट कर लेता हूँ या गूगल ऑथेंटिकेटर जो भी है यहाँ पे। तो मैं अपना पासकोड यहाँ पे डाल के नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने लॉगिन कर लिया है। अब मुझे अगर मान लीजिए मेल ऐप ओपन करना है तो मैं यहाँ पे अपने आइकॉन पे जाऊँगा। आइकॉन पे जाने के बाद यहाँ पे देखिए अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा मेल। मेल पे क्लिक करते देखिए जो मेरा है you know Rambox की तरफ से जो एक पॉपअप आता है, जो विंडो होता है, यहाँ पे ओपन हो गया है और मैं अपने जीमेल आईडी में लॉगिन हो गया हूँ। अब चाहूँ तो मैं यहाँ से रिप्लाई कर सकता हूँ या you know किसी को मेल वगैरह ड्राफ्ट कर सकता हूँ। तो ईजिली ये सब चीज़ें यहाँ पे पॉसिबल हैं। तो ये पूरा you know चीज़ें हैं। अगर आप Rambox से मल्टीपल अकाउंट्स कनेक्ट कनेक्ट करना चाहते हैं तो, तो ये तो रहा जीमेल अकाउंट है। तो अगर आप चाहें तो वन ड्राइव वगैरह भी ओपन कर सकते हैं, गूगल मीट या जो भी चीज़ें हैं आप यहाँ पे इजीली मेंटेन कर सकते हैं। अब मैं इसको क्लोज़ करता हूँ और मैं क्या करता हूँ, एक नई अकाउंट ऐड करूँगा, ऐड करूँगा जो है हमारा आउटलुक। तो मेरे पास आउटलुक का भी एक अकाउंट है। तो मैं यहाँ पे ये देखो बहुत सारे हैं आउटलुक, तो ऑफिस है, बिजनेस है, आउटलुक पर्सनल है, आउटलुक कैलेंडर है, लेकिन मुझे आउटलुक मेल चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, आउटलुक के ऊपर क्लिक करूँगा और इसको इंटीग्रेट कर दूँगा यहाँ पे ऐड के ऊपर क्लिक करके। अब जैसे ऐड करूँगा तो ये मुझे आउटलुक के पेज पे ले जाएगा और फिर से मुझे वही चीज़ें सब बताएगा साइन इन करने के लिए। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा साइन इन और जो भी अकाउंट है मैं यहाँ पे डाल के पहले मैं साइन इन कर लेता हूँ और फिर से मैं आपको आपके दिखाता हूँ, आके आपको दिखाता हूँ कि ये चीज़ें कैसे काम करती हैं। तो देखेंगे मैंने अपने you know Outlook में भी साइन इन कर लिया है। तो देखिए यहाँ पे आउटलुक कुछ इस तरह का दिखेगा। तो आप चाहें तो यहाँ पे you know इस विंडो को मैक्सिमाइज़ कर सकते हैं, अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, मेल वगैरह ड्रॉप करना है तो वो कर सकते हैं, नोटिफिकेशन वगैरह आप यहाँ पे अनेबल कर सकते हैं, डिसेबल कर सकते हैं। मेरे केस में नहीं चाहिए मुझे नोटिफिकेशन। तो ये सब चीज़ें आप यहाँ पे इजीली मेंटेन कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, तो मैं इसको क्या करता हूँ, मिनिमाइज़ कर देता हूँ ताकि ये you know recording window में आ जाए और आप कुछ मिस ना कर पाएँ। तो ये सब चीज़ें हैं। तो अगर आप स्विच करना चाहें तो बहुत ही ईजी है। आप मेल के ऊपर क्लिक करिए तो मेल में चले जाएंगे, आउटलुक के ऊपर क्लिक करिए तो आउटलुक के ऊपर चले जाएंगे। अगर मान लीजिए आपके पास व्हाट्सएप है तो आप यहाँ पे व्हाट्सएप इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आपके पास you know YouTube का कोई अकाउंट चाहते हैं तो वो देखिए यूट्यूब का म्यूज़िक भी आप यहाँ पे इंटीग्रेट कर सकते हैं। और और भी बहुत सारे हैं, जैसे डिस्कॉर्ड हुआ जो फेमस है वो भी इंटीग्रेट कर सकते हैं। और देखिए इंस्टाग्राम चाहिए, I N Instagram, तो आप जस्ट यहाँ पे इंस्टाग्राम टाइप करिए तो इंस्टाग्राम के दो हैं आप यहाँ पे। तो आप कोई भी you know mobile application चाहिए तो मोबाइल एप्लीकेशन कर लें, या दोनों चाहिए वो चाहिए तो वो कर लें। फेसबुक का है फेसबुक कर सकते हैं, ट्विटर का है ट्विटर कर सकते हैं। तो जितने भी जो टॉप एप्लीकेशंस हैं वो आप इजीली यहाँ पे इंटीग्रेट करके एक ही साइट में बस आप क्या कर सकते हैं, स्विच करके बैक टू बैक स्विच करके आप इजीली इसमें लॉगिन करके अकाउंट क्रिएट करके, अकाउंट क्रिएट करने की बात नहीं कर रहा हूँ, अकाउंट पहले से ही क्रिएट रहेगा, लॉगिन करते ही आपका जो भी चीज़ें हैं आप यहाँ पे विजिबल हो जाएंगी और एक ही विंडो में आप देख पाएंगे। तो ये पूरा वीडियो है इसके ऊपर। तो आप जैसे कि मेल वगैरह चाहें तो व्हाट्सएप वगैरह चाहें सब कुछ कनेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आपका थर्टी डेज़ का ट्रायल पीरियड भी ख़त्म हो जाता है तो भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें अवेलेबल रहेंगी जो आपको प्रोडक्टिविटी के लिए ज़रूर काम आएगा। तो ये सब चीज़ें हैं इस रैनसम के बारे में, सॉरी Rambox के बारे में। इसकी तरह और एक एप्लीकेशन है तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा आगे, दोनों का कंपैरिजन भी करूंगा। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। तो I hope आप लोगों को वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर आपको you know कोई डाउट है, सवाल है इससे रिलेटेड, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिए। लेकिन मेरे हिसाब से तो ये एप्लीकेशन बहुत अच्छा है ताकि आप एक ही जगह सब कुछ इंटीग्रेट कर सकें। और सिक्योरिटी के मामले में भी मुझे अभी उतना पता नहीं है, मैं उसका नाम नहीं सुना हूँ, बस मुझे कुछ ही दिन पहले इसके बारे में पता चला है। और एक और, एक और एप्लीकेशन है वो भी कुछ इसी तरीके से काम करती है, तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊँगा जैसे कि मैं आपको बताया। तो अगर आपको कोई डाउट है, सवाल है, आप अपना फीडबैक देना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। हमारे वेबसाइट पे जाके you know इसके बारे में थोड़ा इंक्वायरी वगैरह कर सकते हैं कि ये क्या है, कैसे काम कर, करता है। तो अगर आपको कोई डाउट है, सवाल है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में इंस्टाग्राम पे पूछिए, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई दूंगा। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी है तो बने रहिए हमारे चैनल पे। हम मिलते हैं एक और नए ऐसे ही टेक वीडियो के साथ।